प्रकृति व पर्यावरण संरक्षण का संदेश देता छठ व्रत। सूर्योपासना के महापर्व छठ का केवल धार्मिक महत्व ही नहीं है। ऊर्जा के अक्षय स्रोत सूर्य की पूजा और उन्हें अप्रसंस्कृत वस्तुओं का भोग लगाना प्रकृति व पर्यावरण के प्रति इस पर्व के महत्व को रेखांकित करता है। छठ पूजा में प्रसाद के रूप में नई फसलों का उपयोग किया जाता है। गन्ना, सिंघाड़ा, नींबू, हल्दी, अदरक, नारियल, केला, संतरा, सेब के अलावा आटा, चीनी एवं घी के मिश्रण से बनी thekua जैसी वस्तुएँ प्रकृति के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने के इस पर्व के महत्व को स्पष्ट करती हैं। छठ पूजा में मिट्टी के बने हाथी चढ़ाए जाते हैं, जो इस पर्व के माध्यम से प्रकृति प्रदत्त इस अद्भुत जीव के संरक्षण का संदेश देती है। छठ पूजा में स्वच्छता का काफ़ी ख्याल रखा जाता है। मिट्टी के चूल्हे और आम की सूखी लकड़ी का उपयोग पूजा के ज़रिए स्वच्छता के महत्व को स्पष्ट करते हैं। यह पर्व वर्ष में दो बार मनाया जाता है। पहली बार चैत्र में व दूसरी बार कार्तिक में। चैत्र शुक्ल पक्ष षष्ठी पर मनाए जाने वाले छठ पर्व को चैती छठ व कार्तिक शुक्ल पक्ष षष्ठी पर मनाए जाने वाले पर्व को कार्तिकी छठ कहते हैं। पारिवारिक सुख, समृद्धि तथा मनोवांछित फल प्राप्ति के लिए यह पर्व मनाया जाता है। छठ महापर्व चार दिनों का होता है। पर्व की शुरुआत कार्तिक शुक्ल चतुर्थी को तथा समाप्ति कार्तिक शुक्ल सप्तमी को होती है। पहले दिन सेंधा नमक, घी से बना हुआ अरवा चावल और कद्दू की सब्जी प्रसाद के रूप में ग्रहण की जाती है। अगले दिन से उपवास आरंभ होता है। व्रती दिन भर अन्न जल त्याग कर शाम में खीर बनाकर पूजा करने के उपरांत प्रसाद ग्रहण करते हैं।
जिसे खरना कहते हैं। तीसरे दिन डूबते हुए सूर्य को अर्घ्य यानी दूध अर्पण किया जाता है। अंतिम दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ्य चढ़ाते हैं। पूजा में पवित्रता का विशेष ध्यान रखा जाता है। लहसुन, प्याज वर्जित होता है। जिन घरों में यह पूजा होती है, वहाँ भक्ति गीत गाए जाते हैं। अंत में लोगों को पूजा का प्रसाद दिया जाता है। छठ पर्व मूलतः सूर्य आराधना का पर्व है। वेदों में सूर्य को विशेष देवत्व प्राप्त है। हिंदू धर्मशास्त्रों के अनुसार देवताओं में से कुछ को मूर्त या स्थूल रूप में देखा या अनुभव किया जा सकता है, जैसे अग्नि, वायु और सूर्य। छठ में प्रातःकाल में सूर्य की पहली किरण अर्थात उषा और सायंकाल में सूर्य की अंतिम किरण प्रत्यूषा को अर्घ्य देकर दोनों का नमन किया जाता है। भारत में सूर्योपासना ऋग्वैदिक काल से होती आ रही।